नमस्कार आप देख रहे हैं जीवीरेन नियूस सलेगोडी और आपके साथ मैं सुप्रिया पीछे के जाम से आप समझी गए होंगे कि आज हम इसी सलसले में आज हम आपसे बात करेंगे यह है महाननदा तू की द्रिश्य महाननदा वान की द्रिश्य तो हमने आपको सुबह द दूसरी जीवीरेन टीम की तरफ से लेकिन जहां पर महाननदा वान की एक ब्रीज को बंद किया गया पैरिंग करने के लिए वहीं हम देख सकते हैं कि जो चार रस्ता है जो जल्पाई मोड से आती है जितने भी जो गाड़ी जो एंजीपी साइड से आती है और तो आप महाननदा टू ब्रीज की द्रिशे देखिए जहां पर ये जैम देखिए जैम आज रविवार है आज नया साल का नई साल का आज पहला रविवार और रविवार हला की सब बंद होता है दुकाने बंद होती है बजारे बंद होती है तो सड़के खाली होती है लेकिन आज का रविवार का द्रिश्य कुछ अलगी है क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग है क्योंकि आज पहला रविवार है और रविवार को ही छुटी मिलती है तो आज ज्यादतर नए साल में पिकनिक मनाने के लिए जाते है लेकिन वहीं आज घंटों घंटों तक जयाम में फसे हु वह हिल्स से जितने भी जो गाड़ी आती है ये लेकिन उसके साथ साथ जिस तरह से महानंदा वान ब्रीज में जो जैम है उसको अवाइट करने के लिए यह रस्ता चुन रहे है यहां के कुछ लोग लेकिन उसके वज़े से भी यहां पे बहुत लंबी जैम है आपको यह जैम नजर आरे होगी यह जैम पूरा चंपचरी मोड तक है क्योंकि अभी ही हम वहां से आ रहे हैं पूरा जैम है पूरा रस्ता जैम है अगर आप सोच रहे हैं कि अगर कि अगर महानंदा वान को महानन्द वन ब्रीज को अवाइड करके महानन्द टू ब्रीज से आप जाए तो ये ब्रीज में भी इसी तरह की जैम आपको देखने को मिलेगी देखें कितना लंबा जैम है देखें हिर्स के गाड़ी आ रहे है डूल सी जो है वो सब गाड़ी आ रहे है जितने भी जो गाड़ी आ रहे हैं सभी यहां से ताकि वो jam को avoid कर सके हाला कि यह जो bridge है महाननदा 2 जो bridge है वो भी उसका भी हालत कुछ ठीक नहीं है हमने पहले भी दिखाया था कि किस तरह की हालत है यह महाननदा 2 की महाननदा 2 की किस तरह की हालत है यह भी आमने आपको दिखाया हालत इसका भी बहुत नाजूख है हाला कि आज PWD से एक बहुत ही अच्छा कदम उठाया है कि जो महाननदा 1 का जो bridge है उसको repair कर सके ताकि जो हालत वालासन bridge तूटने पर हुई थी वो हालत ना हो क्योंकि उसके वज़े से जितने भी जो लोग है वो सब को मुस्किलियों का सामना करना पड़ा था महाननदा 1 तो बन जाएगी लेकिन क्या महाननदा 2 भी बनेगी क्योंकि महाननदा 2 भी बनना बहुत जरूरी है क्योंकि नीचे का जो इसका जो एक pillar है वो बहुत सिर्फ एक pillar नहीं दो-दो अब दूसरा pillar भी वो उसका हालत नाजुक होते जा रहा है हमने आपको बहुत दिखाए इसके बारे में भी हमने आपको पहले अपडेट दिखाए थे अब प्रश्न यह आता है कि कब बनेगी यह क्योंकि महाननदा 1 ब्रीज को जितनी महत्व दी जाती है क्योंकि वो चार रस्ता चार रस्ता से आते हैं बावज में जो गाड़ी है वो चार जगों की रस्ता से आती है, चार मोड है वहाँ पे, लेकिन ये भी कोई कम नहीं है, एक बरीज है लेकिन जितने भी जो हिल से और जितने भी जो डॉस से गाड़ी आते है, वो यही आते हैं, क्योंकि बावलासन ब्रीज जब से तूटा तब से गारी पूरा घूम के आना पड़ता है फिर भी बालसन ब्रीज में अभी भी alternative यानि कि बिकल्प ब्रीज बनने के बावजूद उसमें बेली ब्रीज बनने के बावजूद भी उसका अभी तक हालत ठीक नहीं हुआ है अभी भी लोगों को वही मुश्किले जहिलनी पड़ती है हालाकि कम लेकिन फिर भी मुश्किले अभी भी जहिलनी पड़ती है अब सोचे अगर ये ब्रीज महाननदा टू ब्रीज का भी वही हाल हुआ तो क्या होगा नया साल में आप सभी को PWD ने तो उपहार देने के लिए रेडी है तयार है शुरू भी कर दिया है क्योंकि महाननदा 1 की भी हालत नाजुक है लेकिन महाननदा 2 भी नाजुक है देखते हैं कि महाननदा 2 आखिर कब बनता है आखिर कब बनना चालू होता है वान शुरू हुआ है तो हम महाननदा 2 भी ब्रीज बनने की भी हम आस रखते हैं हम यह भी उम्मीद रखते हैं कि यह ब्रीज को भी जल्दी से जल्दी बनाए क्योंकि यह भी बहुत पुराना भी प्रिज जितने बीजिस सिलिगुडी में जितने जो ब्रिज है वो सभी बहुत नाजुक हो चुके है अब इसको या तो नया बनाना पड़ेगा या तो रिपैर करके फिर से उसी ब्रिज को चलाना पड़ेगा सिलिगुडी के ही नहीं बलकि बागपूल बागपूल का भी सवाल है आखिर कब होगा कब कदम उठाएंगे क्योंकि जिस सबुएम हमें देखने को मिल रही है उसी तरह की जैम आप मेरे पीछे देख सकते हैं पूरा जैम है रस्ता चंपासरी मोर तक पूरा जैम है धीली धीले करके आगे बढ़ रही है गारिया जब देट के साथ बने रहे हैं और देखते रहे हैं जीविएने नियूस सिले गुड़ी थन्यवाद